नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya। दोस्तों, आज मैं अपने छत के बगीचे में बैठा हुआ हूं और यहाँ पर जो मेरे पीछे आप देख रहे होंगे, यहाँ पर जो फूल खिला हुआ है, ये जो फूल खिले हुए हैं और पीछे जो यहाँ पर पीले रंग के फूल आपको दिखाई दे रहे होंगे इस साइड को, ये सभी के सभी जो है Allamanda के फूल हैं और सभी जो है Allamanda के अलग-अलग कलर के फूल हैं। तो Allamanda के फूलों की केयर हमें कैसे करनी है, किस तरह से हम उसको उगा सकते हैं घर पर ही, तो सारी बात मैं आपसे आज डिटेल में करने वाला हूं और पूरी इसके केयर के बारे में बातचीत करने वाला हूं। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज का ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और इस वीडियो के ज़रिए आप इसके केयर के बारे में अच्छे से जान सकेंगे। तो चलिए आज का वीडियो देखते हैं Allamanda के इस फूल के बारे में। दोस्तों, हम सबकी यही चाहत होती है कि कम केयर में कैसे अधिक से अधिक फूल को लिया जाए। तो अगर आप कम केयर में अधिक फूलों को लेना चाहते हैं और पौधा भी लगातार बना रहे ऐसे फूल को चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा चॉइस है Allamanda. Allamanda एक ऐसा फूल है जिसके प्लांट को अगर आप एक बार लगा देते हैं तो ये फिर सालों साल आपके बगीचे में बना रहता है। ये एक परमानेंट फ्लावर है और इसमें काफ़ी बड़े-बड़े फूल आते हैं। जिस तरह से गुड़हल में बड़े-बड़े फूल होते हैं, Allamanda में भी वैसे ही फूल बड़े-बड़े आते हैं। और इसमें जो है मुख्यतः तीन कलर के फूल हमें मिलते हैं। एक तो जो आप यहाँ पर देख रहे हैं जो क्रीम कलर में है, जिसको पीच कलर भी कहते हैं, और इसके अलावा जो पर्पल कलर है और येलो कलर है, तीनों ही कलर में ये फूल पाए जाते हैं। और इस समय मैंने अपने बगीचे में ये तीनों ही कलर के फूल लगा रखे हैं। दोस्तों, अगर हम इसके मिट्टी की बात करें तो नॉर्मल सॉइल मिक्स इसके लिए हमें बनाना होता है और इसमें हमें 50% गार्डन सॉइल, 35% कोई भी कंपोस्ट आप ले सकते हैं, चाहे वर्मी कंपोस्ट हो, गोबर की खाद हो या kitchen waste हो। तो ये सब लेकर के और थोड़ा सा 10 से 15% रेता मिला करके आप इस फूल को लगा सकते हैं। और दोस्तों, इसमें जब हम पिंचिंग करते हैं इस तरीके से, जब पौधा लंबा होने लगता है तो पिंचिंग से बहुत ज़्यादा जो ब्रांचेज है साइड के वो निकलते हैं और पौधा आपका काफ़ी घना हो जाता है। तो शुरू से अगर आप इसमें पिंचिंग करते रहेंगे तो पौधा जो है काफ़ी सारे ब्रांच से भर जाएगा, मल्टी ब्रांचेज हो जाएगा और जितनी ज़्यादा ब्रांचेज होगी उतने ही ज़्यादा फूल आपको इसमें नज़र आएंगे। तो इस तरह से इस पौधे की पिंचिंग की जाती है। ऊपर से आप इसके टिप को तोड़ दें और फिर वहाँ से दो तीन नए नए जो कल्ले हैं निकलेंगे और उन कल्लों में जो है फूल आएंगे। और जब वो कल्ले ज़्यादा बड़े हो जाए तो उनमें भी आप इसी तरीके से पिंचिंग कर दें तो फिर साइड ब्रांचेस फिर वहाँ से निकल आएंगे। इस तरह से किसी भी पौधे को आप बहुत अच्छे से झाड़ूनुमा बना सकते हैं। ये जो इसका पर्पल कलर का शेड है वो है और देखिए इसमें भी जो पौधा है ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और ज़्यादा दिन नहीं हुआ मैंने इसको नर्सरी से लिया है, लगभग तीन से साढ़े तीन महीने हुए होंगे और तब से लगातार जो है इसमें फ्लावरिंग मुझे मिल रही है। पूरे गर्मियों में तो ये फूल देता ही है और पूरे बरसात के सीज़न में भी इसमें फूल बना हुआ रहता है। सर्दियों में कोई दिन जो है फूल नहीं रहते हैं, पत्ते थोड़े झड़ जाते हैं, फिर नए पत्ते आ जाते हैं और जैसे ही फिर अप्रैल मई का महीना शुरू होता है तो फिर से पौधा जो है फ्लावरिंग करता रहता है। बरसात के समय मानो इसमें फूलों की बाढ़ आ जाती है तो इस पौधे को आप अपने घर में ज़रूर से लगाइए। और इसको चाहे तो इस समय जबकि बरसात का सीज़न चल रहा है तो इसकी कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं। इसके लिए पेंसिल के आकार का या पेंसिल के जितनी मोटाई का आप जो है इसके ब्रांच को ले सकते हैं और पाँच छः इंच की जो लंबी ब्रांच है वो लेकर के आप कहीं भी रेते के अंदर लगा सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोग मिट्टी के अंदर भी लगाते हैं, लेकिन जो मिट्टी है उससे ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट रेता का होता है, क्योंकि रेत में एक तो पानी जमता नहीं है और दूसरी बात जो इसके रूट्स है बहुत अच्छे से फैलते हैं। साथ ही जो फंगस लगने का डर होता है वो रेता में ना के बराबर होता है। लेकिन फिर भी चाहे तो आप रेते में थोड़ा सा हल्दी भी मिला सकते हैं और जहाँ से भी आप कटिंग ले तो कटिंग को काटने के बाद उसमें थोड़ा सा अगर आप हल्दी लगा करके या एलोवेरा का जेल लगा करके उस कटिंग को लगाएंगे तो इसके सक्सेस रेट जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, ये जो येलो allamanda देख रहे हैं इसको मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था। इसकी एक कटिंग पहले मैंने नीचे ज़मीन पर लगाया था, उसमें काफ़ी बड़े प्लांट हो गए और उसी प्लांट से फिर मैंने ये कटिंग लिया था और इसको लगाया था।
ऐसे तो ये जो पौधा है लगभग दो साल का हो गया है इसको कटिंग लगाए हुए और अब जो है ये काफ़ी बड़ा भी हो गया है और हर साल जब इसमें फ्लावरिंग हो जाती है तो मैं इसकी प्रूनिंग भी कर देता हूँ। तो प्रूनिंग करने के बाद जो है काफ़ी सारे फिर नए नए ब्रांचेज़ होते हैं और फूल भी बहुत ज़्यादा मात्रा में आते हैं। दोस्तों, इसको शुरू में आप आठ इंच के गमले में लगा सकते हैं जब छोटा पौधा हो, अगर आप Nursery से लाते हैं। और उसके बाद जो है छः महीने के बाद या एक साल के बाद फिर आप इसको दस इंच के पॉट में कर सकते हैं। और फिर छः महीने के बाद या साल भर के बाद बारह इंच के पॉट में इसको डाल सकते हैं। कोई भी पौधा एकदम से अगर आप बड़े पॉट में लगाते हैं तो उसमें फूल आने में समय ज़्यादा लगता है। दोस्तों देखिए, जो कीड़े मकोड़े हैं उनका भी अटैक होता है, अंदर एक कीड़ा देखिए चला गया है। तो इस तरह के कीड़े मकोड़ों को भगाने के लिए इमिडाक्लोप्रिड, जैसा कि मैं हमेशा इस दवाई का नाम लेता हूँ, इमिडाक्लोप्रिड जो दवाई है उसका तीन एम एल ले करके एक लीटर पानी में घोल करके उसका स्प्रे आप इसमें कर दें तो ये कीड़े मकोड़े नहीं रहेंगे। तो इस तरह से लगभग हर पंद्रह दिन में आप अपने सभी पौधों में इमिडाक्लोप्रिड का यूज़ करें, इससे आपके पौधे कीड़े मकोड़े से बचे हुए रहेंगे। कई लोग नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं, लेकिन नीम ऑयल का अगर रेगुलर स्प्रे अगर रहता है आपके पौधों में कि हर दस दिन में आप करते हैं कंटिन्यूसली, तो उसमें फिर कीड़े मकोड़े आने की संभावना कम होती है। लेकिन एक बार अगर आपके पौधों में कीड़े मकोड़े का अटैक हो गया है तो ऐसे में नीम ऑयल या जो ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड है उसका असर हमें बहुत ही कम देखने को मिलता है। दोस्तों, ये जो Allamanda के फूल हैं इसमें हमेशा ही मॉइस्चर बना हुआ रहना चाहिए, जो इसकी मिट्टी होती है, क्योंकि मिट्टी में अगर मॉइस्चर की कमी होगी तो ये फूल जो है जल्दी सूख करके गिरेंगे। ऐसे तो रोज़ ही जो है ये फूल जो है खिलते रहते हैं और एक दिन के बाद अगले दिन मुरझाने लगते हैं या इस तरह से सूख करके गिरते रहते हैं, जैसा आप यहाँ पर नीचे पड़े हुए देख रहे होंगे कुछ फूल। तो इसमें जो है नरमी को बरकरार रखें, अगर नमी होगी तो फूल भी ज़्यादा देर तक तरोताज़ा बने रहेंगे। और इसके अलावा जो है इन पौधों में लगातार जो है फूल खिलते रहते हैं, तो इसमें जो है पर्याप्त मात्रा में पोषण की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए जो लिक्विड fertilizer है वो आप इसमें देते रहें। और लिक्विड fertilizer में आपको पता ही है, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि घरेलू लिक्विड fertilizer को आप इसमें दीजिए। इसमें सरसों की खली का लिक्विड fertilizer आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा केले के छिलकों का जो लिक्विड fertilizer है वो यूज़ कर सकते हैं।
और उसके अलावा जो फ्रूट के छिलके हैं या सब्जियों के छिलके हैं, इनके लिक्विड fertilizer आप यूज़ कर सकते हैं। तो बारी बारी से दो चार दिन बाद या पाँच दिन के बाद आप इन fertilizer का यूज़ करते रहिए, तो उससे जो है फ्लावरिंग आपकी कंटिन्यूस होती रहेगी, कभी रुकेगी नहीं। और इसमें जो है समय समय पर जब भी फूल खिल जाए तो मैंने जैसे पहले ही कहा कि आप पिंचिंग करते रहिए, क्योंकि पिंचिंग करने से ही नए जो इसमें ब्रांचेज़ है वो निकलेंगे। यहाँ पर मैंने पिंचिंग किया तो देखिए किनारे से नए नए ब्रांचेज़ यहाँ पर आने लगे, यहाँ से आने लगे। फिर इसके अलावा नीचे से भी आप यहाँ देख रहे होंगे कि पत्ते के ऊपर से यहाँ से भी आने लगे। पहले ये इस तरह के नहीं थे, लेकिन जैसे ही मैंने यहाँ पर पिंचिंग किया तो पिंचिंग के दो चार दिन बाद ही इस तरह के जो छोटे छोटे शूट्स है वो मुझे नज़र आने लगे। बाकी दोस्तों इसमें कोई ख़ास केयर नहीं होती है। हाँ, गमले में आपके पौधे हैं तो साल में एक बार इसको रिपोर्टिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके लिए सबसे अच्छा है कि आप फरवरी में या मार्च में इसको रिपोर्ट कर दें और उस समय थोड़ा सा नया मिट्टी आप बना दें और फिर पौधे को जो है दोबारा से लगाए। पौधा आठ इंच में है तो उसको दस इंच में करें, दस इंच में है तो उसको बारह इंच में करें और एक बार जब बारह इंच में हो जाए उसके बाद अगर आप उससे बड़े पॉट में नहीं लगाना चाहते हैं तो उसी पॉट में आप दोबारा से लगा सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों जो भी केयर मैंने इन फूलों के बारे में आपको बताया है आज के वीडियो में आपको पसंद आया होगा और आप भी अपने garden में इस तरह के जो फूल है उसको शामिल करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए Hamari Bagiya। नमस्कार।